Hello students, welcome to PVR study. आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कक्षा नौ की NCERT गणित और आपका प्रश्नावली 12.2 क्वेश्चन नंबर सेवन। इस एक्सरसाइज में बेटा टोटल नाइन क्वेश्चन है, ठीक है? तो ये फोर तक आपने कर लिया था, फाइव और सिक्स मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, आप लोग इन्हें ट्राई करना घर पे, ठीक है? स्क्रीन पे दिख रहा है ना, फाइव और सिक्स आप इसे होमवर्क कर लेना। तो सेवन नंबर मैं बताने चल रहा हूँ। क्वेश्चन ध्यान से सुनो, क्या कहता है। कह रहा है कि एक पतंग, पतंग मीन्स काइट, आप जानते हो ना, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। कह रहा है कि एक पतंग तीन भिन्न भिन्न शेडों के कागजों से बनी है। साथियों, शेडों का मतलब होता है तीन अलग अलग प्रकार के कागज हैं, ठीक है। शेड मतलब एक चद्दर होती है, जैसे कहते हैं शेड रखा है। आपने देखा होगा गांव में चद्दर रखी जाती है ना, जहाँ छप्पर रखते हैं, चद्दर भी रखते हैं टीना की, सीमेंट की। तो यहाँ शेड का वही मतलब है, लेकिन ये कागज है, आप ऐसे समझ लो कि तीन अलग अलग, हाँ सीट भी कह सकते हो शेड को, ठीक है। तो तीन अलग अलग प्रकार के कागज यूज हुए हैं, जिसमें आपको दिख रहा है इस फिगर में। अभी मैं आपको इस फिगर को और अच्छे से दिखा देता हूं। यहाँ पे देखो, ये एक प्रकार का कागज ये है जिसमें फर्स्ट लिखा है, जितना ये पेंट किया गया है ये। दूसरा प्रकार का आपका ये कागज है, ये दूसरे में ही आता है दोनों, ठीक है, इसका कलर कुछ अलग है। तीसरा प्रकार का आपका ये कागज है, ठीक है, ये छह सेंटीमीटर है, ये छह है या आठ है, याद रखना, ठीक है बाबू, समझ में आ रहा ना। तो तीन प्रकार के कागज हैं, एक तो ये है एक प्रकार का, एक प्रकार का ये सेकंड वाले दोनों में है, एक प्रकार का ये थर्ड वाले में है। अब आगे क्या कहता है, जरा ध्यान दो। कह रहा है कि पतंग का ऊपरी भाग 32 सेंटीमीटर विकर्ण का एक वर्ग है। जो ऊपरी भाग है उसका वो 32 सेंटीमीटर भाग का क्या है, एक विकर्ण है, यानी डायगोनल है। तो ये आपका क्या है, 32 सेंटीमीटर है। मोटा मोटा अगर हम बात करें, इसका नाम लिख दें तो ए बी जो है वो कितना है बाबू, 32 सेंटीमीटर। याद रखना, जो ए बी है कितना है, 32 है, पूरा पूरा, ठीक है। अगर बीच में यहाँ पर हम ओ लिख दें तो आपका ओ ए 16 है और ओ बी कितना है, 16 है। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, ठीक है। आगे देखो, कह रहा निचला भाग 6 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर भुजाओं का एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो ज्ञात कीजिए प्रत्येक सेट में प्रयुक्त किया गया कागज कितना है। नीचे का जो भाग है वो 6 6 सेंटीमीटर का है या 8 सेंटीमीटर का है, मैंने लिख दिया। चलिए कर लेते हैं, बहुत ही आसान है, सभी का अलग अलग इसमें फाइंड करना है, सिंपल सा है, लिखिए। देखो एक चीज समझो, पहले भाग का जो एरिया होगा बाबू दूसरे भाग के एरिया के बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों समान बेस पर बना है, ए बी दोनों में कॉमन है, इस वाले के लिए भी, इस वाले के लिए भी। और अगर ये विकर्ण ए बी बत्तीस है तो ये वाला लाइन भी तो बत्तीस होगा, बोलो बत्तीस होगा ना, ये और ये बत्तीस होगा। अगर हम इनका नाम मान लो लिख दिए क्यू यहाँ पर, यहाँ पर पी, तो ये पी क्यू भी तो बत्तीस होगा। तो आपका ओ पी सोलह होगा और ओ क्यू भी क्या होगा, सोलह होगा।
बोलो होगा ना? तो भाई सिंपल सा है, समान बेस पर बना है, इसका परपेंडिकुलर यानी लंब जो है वो भी दोनों में सोलह सोलह बराबर है, तो यानी कि पहले दूसरे के क्या होंगे, जो एरिया होंगे वो आपस में इक्वल होंगे। तो लिखो, पहले भाग का क्षेत्रफल बराबर दूसरे भाग का क्षेत्रफल। लिख लिए, ब्रैकेट में चाहे तो कारण भी लिख लो, ब्रैकेट में रीजन लिख लो, क्योंकि दोनों समान बेस पर बने हैं और इनकी लंबवत भुजाएं भी समान है, बराबर है, ठीक है। तो साथियों यहाँ पर देखो, अगर हम इसे एक क्या माने, पहले वाले भाग का अगर आप निकालोगे इसमें फर्स्ट वाले भाग का सेकंड वाले का, तो एक प्रकार आपका समकोण त्रिभुज बनता नजर आ रहा है ना, आ रहा है ना। तो आप क्या लिखोगे, अतः पहले भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, फार्मूला लगाओ फटाफट, one upon two base into perpendicular, यही तो होता है, यानी आधार इंटू ऊंचाई, यही होता है ना। लगा दो फटाफट, चलो यहाँ पर ऐसे एरो बना लो, तो इधर साइड भी वही होगा क्योंकि दोनों बराबर है। तो वन अपान टू बेस देखो कितना है इसमें, पूरा पूरा बेस कितना है भाई, बत्तीस है ना, ये भी बेस तो इसमें कह रहा था बत्तीस है विकर्ण ना, और ऊंचाई कितना है, सोलह है, क्योंकि ये क्या हुआ आधा आधा डिवाइड है। तो आप कह सकते हो ओपी कितना है, सोलह है, और ओ क्यू भी सोलह है, इनको आप काट दो सोलह आएगा, सिक्सटीन सिक्स या टू फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर। यानी आप कह सकते हो कि पहले और दूसरे भाग का क्षेत्रफल दोनों कितना आया, टू फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर आया, बिकॉज दोनों आपस में बराबर हैं, ठीक है। ये क्या है, पहले भाग का क्षेत्रफल, फिर यहां लिखोगे इसलिए दूसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर ये भी हो जाएगा दो सौ छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर। अब क्या करोगे भाई, नीचे लिखो तीसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर, इसको लिख लो, कहीं मैं मिटा रहा हूं क्योंकि मुझे ऊपर आपको इसमें हीरोन फार्मूला बताना पड़ेगा। जल्दी लिख लो फटाफट, जल्दी करो भाई, लिख लो। बच्चों नाम के पीछे ना परेशान रहो, मैं सबका नाम देख रहा हूं। देखो तीसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, अगर आप ध्यान दो तो आपका जो थर्ड पार्ट है बाबू ये छः छः आठ सेंटीमीटर है। ये समकोण त्रिभुज तो है नहीं कि इसमें आप one upon two base height लगा दोगे, इसमें आप लगाओगे हीरोन फार्मूला, ठीक है। हीरोन फार्मूला यही होता है ना, S into S minus A, S minus B, S minus C. सबका कमेंट मुझे दिख रहा है। Sanjay Kumar, only funny video, और कौन है भैया, पटेल आंचल, मोहित कुमार, मोहम्मद साहिल और प्राची, प्रदीप ठाकुर, जो रोज जुड़ता है ना क्लास में उसका नाम हम बोलते हैं, जो कभी-कभी आता उसका नहीं। आओ देखो यहाँ पे पहले आपको यस चाहिए, यफ नहीं पता ना, तो देखो बच्चा यफ निकाल लोगे, ये आपका छोटा सा सूत्र लगा के, ठीक है बाबू, यस का मान निकाल लो। ए और बी और सी तीन भुजा है, दोनों को छः छः मान लो, एक को आठ मान लो। तो छः छः बारह आठ बीस बराबर दस सेंटीमीटर, यानी यस की वैल्यू कितना आई भैया? टेन सेंटीमीटर आ गई। तो चलो बाबू कर लो। यस की जगह पे क्या रखोगे? टेन। टेन माइनस ए की जगह पर छः, टेन माइनस बी की जगह पर भी छः, टेन माइनस सी की जगह पर आठ। इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, क्योंकि दो भुजाएँ छः छः हैं, एक आठ है। चलो ओके डन, दौड़े रहो भाई। ये टेन इंटू इसको घटाओगे चार आएगा, ये भी चार आएगा, ये दो आएगा। ठीक है भाई साहब, क्लियर। देखो बाबू, फोर का वर्गमूल दो आएगा, इस फोर का भी वर्गमूल दो आएगा। एक काम अभी और आगे आप कर सकते हो, एक काम कर लो, ये चार को हम पहले लिख सकते हैं और दस को हम दो, हाँ दस को हम पाँच गुणा दो लिख दे रहे हैं, समझो। ये दस को हम पाँच गुणा दो लिख देते हैं, इस दो को वैसे लिख लेंगे। इसका जोड़ा बन गया, इसका भी जोड़ा बन गया, बोलो बन गया ना। तो एक जोड़ा से एक गिनती बाहर निकल जाएगी, तो ये फोर बाहर आ जाएगा, इसमें से टू बाहर आ जाएगा, four into two under root पाँच अंदर में बच जाएगा। तो बाबू क्या हो जाएगा आपका, eight into under root five ना। रूट पाँच का मान रख दोगे आप, क्योंकि आपको आंसर निकालना है एग्जैक्ट ना, तो two point two four four into ये कितना हो जाएगा भाई, ये इसका मान रखना है ना, इसका मान रखना है रूट पाँच का, तो two into two two four something आता है ना, ऐसे ही कुछ, ऐसे कुछ आता है ना। तो ये हो जाएगा आपका लगभग सेंटीमीटर का square, seventeen point nine two centimetre का स्क्वायर लगभग अप्रॉक्सीमेट, क्योंकि ये कोई हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट वैल्यू नहीं होती रूट वाली, ठीक है, इसलिए लगभग में इतना आएगा। इसमें किसी को कोई डाउट है तो कमेंट करो, नहीं संकोच, फटाफट बोलो। मैं सामने से हट रहा हूँ, हिल रहा हूँ, डोल रहा हूँ, आप लिख लो, जल्दी करो। हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाएंगे बहुत जल्दी ही, फटाफट। क्लास को लाइक शेयर जरूर करना, और PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर क्लास शाम छः बजे, PVRstudy 3.0 चैनल पर क्लास सुबह आठ बजे होती है, याद रखना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू. कमेंट करके बताना कि आप कितनी कितनी देर की क्लास चाहते हो, एक एक घंटे की या दो दो घंटे की, बताओ कमेंट करके।